जब Google का जेमिनी एआई का डेमो फेल हुआ था तो क्या Google के इंजीनियर्स ने बैठ के लॉन्गेस्ट पैलिंड्रोम ढूंढा था? या फिर जब माइक्रोसॉफ्ट का क्राउड स्ट्राइक की वजह से इतना बड़ा डिजास्टर हुआ था तो क्या उस टाइम पे माइक्रोसॉफ्ट के इंजीनियर्स ने बैठ के लिंक लिस्ट को रिवर्स किया था? या फिर मेटा के इंस्टाग्राम और फेसबुक मार्च में डाउन हुए थे तो क्या उन्होंने बैठ के बाइनरी ट्री का मैक्सिमम डेप्थ फाइंड किया था? आंसर is नहीं। अगर ये सब कुछ नहीं है, अगर ये सब कुछ उन प्रोडक्शन के इंसिडेंट के केसेस में काम नहीं आता, तो फिर ये सारी कंपनीज LeetCode test क्यों लेती हैं? ये सारी कंपनीज हमसे लिंक लिस्ट को रिवर्स कराना या फिर बाइनरी ट्री की डेप्थ फाइंड करना, इस तरह के क्वेश्चन इंटरव्यूज में क्यों लेते हैं? आज का टॉपिक हमारा इस बारे में है कि why do companies do LeetCode test. अस्सलाम वालेकुम, my name is Wajahat Karim and welcome to RemoteKaro. आज का टॉपिक हमारा है कि why companies take LeetCode test, जबकि उनका जो एक्चुअल काम होता है वो एल्गोरिथम्स या बाइनरी ट्री या रिवर्स लिंक लिस्ट को रिवर्स करने के लिए नहीं होता, वो कम्प्लीटली डिफरेंट होता है। तो फिर भी ये कंपनी लीट कोड ही क्यों कराती हैं, ये कंपनी एल्गोरिथम के टास्क क्यों लेते हैं? इस बात को अंडरस्टैंड करने के लिए हमें ये समझना पड़ेगा कि हायरिंग कैसे काम करती है। इमेजिन करें कि Google के पास डेढ़ लाख से ज़्यादा एम्प्लॉइज अभी काम कर रहे हैं। आप इनमें से अगर हम मिनिमम से मिनिमम नंबर फिगर आउट करें तो फाइव पाँच हज़ार पाँच हज़ार लोग शायद रिज़ाइन कर रहे हैं, उन्होंने अपना रेजिग्नेशन दिया हुआ है और वो किसी और अपॉर्चुनिटीज़ में जा रहे हैं, जो कि पाँच हज़ार में बहुत कम बोल रहा हूँ, इससे ज़्यादा होता है, लेकिन चलो हम पाँच हज़ार की बात करते हैं। अब आप ये बताएं, आप ये सोचें कि इन पाँच हज़ार लोगों को हायर करने के लिए Google को कितनी बड़ी टीम चाहिए होगी एचआर की और रिक्रूटमेंट की। अब यहाँ पे हम सिर्फ उन प्रोजेक्ट की बात कर रहे हैं जो करंटली Google में चल रहे हैं, like Google Calendar, YouTube, Teams and all that. लेकिन यहाँ पे हम न्यू आइडियाज़ की, न्यू प्रोडक्ट की बात ही नहीं कर रहे, क्योंकि न्यू आइडियाज और न्यू प्रोडक्ट के लिए भी Google को और एम्प्लॉइज चाहिए होंगे। लेकिन चलो हम for the sake of example इन्हीं को ही पकड़ते हैं। तो आप इन पाँच हज़ार लोगों के लिए कम से कम हर बंदे के लिए जो रिक्रूटर होगा वो चालीस से पचास लोगों को शॉर्टलिस्ट करेगा, तो मतलब पाँच हज़ार के हिसाब से ये दो लाख से ढाई लाख लोगों की लिस्ट है जिनके इंटरव्यूज होने हैं और उनको शॉर्टलिस्ट करना है। अब इनको फिल्टर आउट करने के लिए अक्सर कंपनी ट्रिक्स अप्लाई करती है, जैसे कि एटीएस हो गया कि आपको सीवी लेवल पे ही आपकी ऑटोमेशन लगा लेते हैं जो कीवर्ड्स मैच करती है कि क्या आप वाकई उस जॉब से रिलेटेड हो या नहीं हो। तो अगर आप किसी एंड्रॉयड की वैकेंसी में काम करो और आपकी सीवी में लिखा हुआ है कि मैंने पाइथन के ऊपर और जेंगो के ऊपर काम किया हुआ है, तो आपको उड़ा देते हैं, रिजेक्ट कर देते हैं कि नहीं भाई हमें एंड्रॉयड वाला बंदा चाहिए, ठीक है। फिर जो लोग एटीएस को चेक कर लेते हैं, जो लोग सीवीज क्लियर कर लेते हैं, उनको फिर Screening Call आती है रिक्रूटर की तरफ से। तो रिक्रूटर जो है उनसे स्क्रीनिंग पे, फ़ोन कॉल पे या जूम कॉल के ऊपर उनसे कुछ सवाल पूछेगा और इसके हिसाब से वो डिसाइड करते हैं कि इसको आगे लेके जाना चाहिए या नहीं। उसके बाद एक्चुअल hiring process शुरू होता है, जहाँ पे उसको एल्गोरिथम के और सिस्टम डिज़ाइन और इन इंटरव्यूज में इन्वॉल्व किया जाता है। अब आप ये भी थोड़ा सोचें कि ये जो Google है, ये जो Facebook है, Amazon है, ये जो बिग कंपनीज हैं, लोग इनके लिए क्रेजी हैं, इनके लिए पैशनेट हैं, इनके लिए लोगों की ज़िंदगियों का मकसद होता है Google में, इस तरह की कंपनी में जॉब करना। तो they are working hard for one year, two year, three years and doing LeetCode almost every day for just to join these companies. तो जब इनके बाद कोई वैकेंसी आती है तो हमने जो पाँच हज़ार का दो ढाई लाख वाला एग्जाम्पल उठाया था, ये नंबर एक्चुअली उससे भी ज़्यादा होता है, क्योंकि बहुत ह्यूज क्वांटिटी में लोग अप्लाई करते हैं। अब Google कितना भी चाहे या Facebook या ये जितनी भी कंपनीज हैं, वो कितना भी चाहें कि हम अपने एम्प्लॉइज़ को उनके प्रोजेक्ट के हिसाब से, उनके पर्सनल पोर्टफोलियो के हिसाब से, उनके स्किल्स को रिलेटेड के हिसाब से हायर करेंगे, लेकिन they can not do that. मतलब अगर ढाई लाख लोग एक पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो how they are suppose to go through all these candidates and figure out the best candidate for their company. तो उनको किसी न किसी तरीके की ऑटोमेशन करनी पड़ती है। और दूसरा ये कि हर पोजीशन का एक अपना क्राइटेरिया होता है। तो let's say कि अगर हमें कोई एंड्रॉयड का बंदा हायर करना है तो मैं ये देखूंगा क्या वो एक स्केलेबल आर्किटेक्चर बना सकता है या नहीं, क्या वो क्लीन आर्किटेक्चर लिख सकता है या नहीं, क्या वो यूनिट टेस्ट लिख सकता है या नहीं, इस तरह का क्राइटेरिया होता है। तो बैक एंड का अपना क्राइटेरिया है और इस तरह का। लेकिन जब दो लाख लोग अप्लाई कर रहे हैं तो how do you measure those candidates on that criteria, because इसमें तो फ्रंट एंड वाले भी हो सकते हैं, बैक एंड वाले भी हो सकते हैं, एआई वाले भी हो सकते हैं, डेटा साइंस वाले भी, स्टूडेंट्स भी हो सकते हैं, ग्रेजुएट भी हो सकते हैं, एक्सपीरियंस भी हो सकते हैं और इंटर्नीज भी हो सकते हैं। तो at some point Google have to make it objective, Google have to define uh, clear criteria कि भाई अगर आप ये पास कर देते हो तो you are in, अगर आप ये पास नहीं कर देते हो तो sorry we can not do anything about you. तो अब वो जो क्राइटेरिया है वो उनको जेनेरिक रखना पड़ता है ताकि students, internees, senior, fresh, junior और बैक एंड वाले, मोबाइल वाले सारे लोग अप्लाई कर सकें उन पोजीशन के लिए। उसके लिए उन्होंने Leetcode का, हैकर रैंक का और एल्गोरिथम का इस तरह के टेस्टों के ऊपर फार्मूला अप्लाई। आप ये देखो कि जितनी भी बड़ी कंपनी होती है ना, वो एट सम पॉइंट इस मॉडल के ऊपर शिफ्ट हो जाती हैं। It's not their choice to do this.
ये उनकी मजबूरी है कि उनको ये करना पड़ रहा है इतने बड़े रिक्रूटमेंट ड्राइव को मैनेज करने के लिए। जब आपकी कंपनी में लाखों लोग अप्लाई करेंगे तो you have to do some resort. So in simple words, the whole idea behind doing these LeetCode tests in uh, FAANG companies is automation. उनको अपने हायरिंग के लिए, अपने रिक्रूटमेंट के लिए एक फास्टर, मोर रिलायबल वे चाहिए जिससे ये फिगर आउट कर सकें कि ये कैंडिडेट अच्छा है और ये कैंडिडेट अच्छा नहीं है। तो they do that based on how fast you solve your LeetCode problem, how accurately you solve your LeetCode problem and all that. तो एक और वीडियो अभी बनाएंगे हम जिसमें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि लीट कोड की प्रिपरेशन कैसे होती है और लीट कोड की तैयारी कैसे होती है, और अगर आपको गूगल में, फेसबुक में इस तरह की कंपनीज में काम करना है तो how you can clear these interviews और किस तरह के इंटरव्यूज होते हैं। तो thank you for watching RemoteKaro and today's video. Like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं क्या आपने कभी लीट कोड का इस तरह का इंटरव्यू दिया है, और अगर दिया है तो how it went और वहाँ पे किस तरह का सवाल पूछा गया। तो let's discuss more about this in comment. Thank you, bye bye.